नमस्कार दोस्तों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Spark Study Point में। तो आज हम आपके लिए vvi objective की सीरीज़ लेके आए हैं दोस्तों। तो आपसे उम्मीद होगी कि आपने पिछला वीडियो ज़रूर हमारा देखा होगा, जिसमें मैंने हमने आपको सब्जेक्टिव का बताया होगा कि सब्जेक्टिव में आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस करके जाने हैं। यदि आपने अब तक नहीं देखा है तो इस वीडियो को ज़रूर देखना, और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे पिछले वीडियोज़ 50 नंबर English से ज़रूर चेक करें, क्योंकि सब्जेक्टिव में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है। यदि आप वो वीडियो देखते हैं तो आपको 20 प्लस नंबर ज़रूर आएगा सब्जेक्टिव में, ठीक है, और आप 40 प्लस आराम से स्कोर कर सकते हैं। चलिए अभी रिविजन शुरू करते हैं Objective का फिर से। She agreed dash my proposal. तो आप जितना मैं आपको बताता हूँ प्रिपोजिशन का कोई ट्रिक नहीं है, जितना आप प्रैक्टिस करिएगा, जितना आप देखिएगा पढ़िएगा, उतना आपसे होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले question. She agreed dash to my proposal. तो she agreed to my proposal, यानी कि वन का answer C, she agreed to my proposal होता है। He came late dash the evening, he came late in the evening, ठीक है। संतोष डील्स डैश ग्रेन्स। तो थर्ड का आपका सही आंसर होगा संतोष डील्स विथ ग्रेन्स, ठीक है, फॉर ग्रेन्स नहीं होता है। तो चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। We saw them quarrel, choose the suitable passive voice. They were seen, they were seen by we quarrel, they were quarrelling as seen by us, they were seen quarrelling, they were quarrelling seen by us. तो फोर का आपका सही आंसर होगा दे वर सीन क्वारलिंग। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये देखिए आपका पैसिव वॉइस जो रहेगा, पैसिव वॉइस का मैंने आपको पिछले कई वीडियोस में बताया है कि उसमें आपको पहले ऑब्जेक्ट, इसका फॉर्म होता है, पहले ऑब्जेक्ट आ जाएगा, वर्ब तो थर्ड फॉर्म में रहेगा और लास्ट में आपका सब्जेक्ट आएगा। तो यही चीज़ इसमें हुआ है सी में, दे वर सीन क्वारलिंग, ठीक है। तो इसमें भी आप देखिए कि ऑब्जेक्ट पहले आ गया, उसके बाद आपका वी थ्री फॉर्म आया, ठीक है, और लास्ट में आपका सब्जेक्ट आया, ठीक है। तो आप उसी प्रकार से एक्टिव वॉइस को, एक्टिव वॉइस को पैसिव में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न पर पढ़ते हैं। Choose the suitable meaning of the phrase at the eleventh hour. तो फिफ्थ का आपका सही आंसर होगा एट वंस, ठीक है। At the eleventh hour, eleventh hour का आपका फ्रेज होता है एट वंस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Choose the suitable meaning of the, of the phrase by hook और बाय क्रुक। तो सिक्स का आपका सही आंसर होगा to make possible by any ways. By hook और क्रुक नहीं बोलते हैं हम लोग कि बाय हुक और क्रुक हमको ये करके रहना है, ठीक है। तो यही इसका मीनिंग होता है। फेयर मीन्स मतलब कि अच्छे तरीके से, डिसेंट मीन्स मतलब वही करीब करीब, बाय नो मीन्स मतलब। चलिए, general, the general was killed, the army fled. Choose the suitable combination of sentence. तो सेवन का आपका सूटेबल कॉम्बिनेशन होगा the general was killed and the army was fled, ठीक है। तो इसका सेवन का आपका सही आंसर होगा B, the general was killed and the army was fled.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। This is the book he likes it most, this is the book so he likes it most, this is the book therefore he likes it most, this is the book because he like it most, this is the book which he likes the most. तो इसका सूटेबल फॉर्म आपका है this is the book which he likes the, which he likes most, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा एट का आपका D, this is the book which he likes, वैसे तो दी होना चाहिए, likes most. Choose the following correctly word correctly spelled. Government का आपका स्पेलिंग निकालना है, तो गवर्नमेंट का स्पेलिंग आपका होगा G O V R N M E N T. तो नाइन का आपका सही आंसर होगा बी, यानी कि ये। The word succeed if they would succeed if they try, choose the suitable option. They would succeed if they would try, they would succeed if they had tried, they would succeed if they were trying, they would succeed if they tried. तो आपका टेन का आपका सही आंसर जो होगा they would succeed if they try, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Next question, the girl never see, bracket में सी द ताजमहल। तो choose the most suitable option. The girl has never seen the Taj Mahal, the girl is never seen, the girl not seen the Taj Mahal, the girl has seen the Taj Mahal, never the girl. तो इसका सही आंसर होगा आपका the girl has never seen the Taj Mahal, यानी कि ए। ये आपका देखिए आपका सेंटेंस आप एक बार खुद से पढ़ के देखिएगा तो उसमें आपको खुद पता चलेगा द गर्ल इज, ये देखिए यहाँ पे इज गलत है, इज नहीं होता, द गर्ल हैज़ होता हमेशा। The girl not seen, not see मतलब गर्ल नहीं देखो, इसका बस सेंटेंस ही मीनिंग गलत हो जाता है। तो आप उस प्रकार से भी बना सकते हैं। सबसे सूटेबल फॉर्म ए, ए ही था, ठीक है। तो आप यदि एक बार मतलब सारा ऑप्शन पढ़ते हैं उस हिसाब से मिलाते हैं, पढ़ के देखते हैं, ठीक है, तो उससे आपका अंदाज़ा आपको लग जाता है। और जितना आप प्रैक्टिस करिएगा उतना आपका सही आंसर आते जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसमें और कोई ट्रिक नहीं है। We dash there a week ago, we go, we go there a week ago, ये आपका सही नहीं है। वी हैड बीन गॉन, ये भी आपका सही नहीं है। वी वेंट मतलब हम लोग गए थे, तो ये आपका कुछ कुछ सही है ट्वेल्थ का। तो ट्वेल्थ का आपका सही आंसर होगा सी, यानी we went, sorry we went यानी कि सी। हैड बीन गॉन, ये सब आपका फॉर्म ही सही नहीं लग रहा था। आप एक बार खुद से पढ़ के एकदम तीनों मिला के देख सकते हैं। The students dash when the teacher came into the classroom, the students the students sang when the teacher came into the classroom. Thirteen का आपका सही आंसर होगा the students were singing, were singing when the teacher came into the classroom. Next, he is vexed dash his neighbour, he is vexed at his neighbour, with his neighbour, on his neighbour और फॉर his neighbour. तो इसका सही आंसर होगा फोर्टीन का आपका he is vexed, vexed, vexed with his neighbour. Next, Yeats was with great poetic talents, ठीक है, Yeats was dash with great poetic talents, Yeats was acquired with great poetic talents. तो 15 का आपका सही आंसर होगा बच्चों, अक्वायर्ड तो आपका नहीं होगा, ग्रांटेड भी नहीं होगा, Yeats was granted with great poetic and given भी आपका नहीं होगा। तो ईस्ट वॉज गिफ्टेड यानी कि सी, मतलब उसको नहीं बोलते हैं गॉड का टैलेंट है, गॉड गिफ्टेड है, तो Yeats was gifted with great poetic talents. 16 से 15 आपका प्रिस्क्राइब टेक्स्ट पे मतलब आपका पोएट्री प्रोज से रहता है। तो इस बार आपका वही है कि आपका 22 हो गया, तो आप, मैं आपके लिए प्रोज का भी लाऊंगा Objective चैप्टर वाइज, यदि आप हमें कमेंट करके बताएं कि हाँ आप वो लाइए तभी मैं लाने जा रहा हूँ, नहीं तो वैसे आपको ज़रूरत नहीं होगी तो मैं नहीं लाऊंगा और मैं आपको सिंपली यही Objective कराऊंगा, मॉडल पेपर कराऊंगा, ठीक है। तो आप हमें कमेंट करके बताएं यदि आप Objective चाहते हैं या क्वेश्चन आंसर सब्जेक्टिव सीरीज़ आपको पसंद आई तो आप चाहते हैं कि मैं हम, हम आपके लिए और सब्जेक्टिव लेके आएँ या इंपॉर्टेंट आंसर की सीरीज़ लेके आएँ, तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि अगला वीडियो कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए, the writer of the piece on letter writing is, तो आपको मैंने जैसा कहा था कि आप राइटर का, हर राइटर का नाम लिखें, याद करके रखें, तो इसका सही आंसर होगा लेटर राइटिंग का आपका लिखा है ए जी गार्डनर ने। आप ज़रूर मतलब हर पोएट का नाम ज़रूर याद कर लें, चाहे वो प्रोज का हो, मतलब कि लेखक का नाम याद कर लें, पोएट्री का हो या प्रोज का हो। Who talks about the leafy boughs, ठीक है, तो लीफी बाउस के बारे में आपका टॉक करते हैं डब्ल्यू बी यीस्ट। एक बार आप हर पोएम और प्रोज को करीब करीब हल्का, पोएट्री को तो आप ज़रूर एक बार हर को रीड कर लें, ठीक है। उससे आपका ये होगा कि आप इस प्रकार के आंसर दे पाएंगे। ज़रूरी नहीं कि आप हर पोएट्री को याद कर लिया, प्रोज पूरा याद कर लिए, बस एक बार नॉर्मल यदि आप पढ़ भी लेते हैं तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा दोस्तों, ठीक है। वैसे मैं आप करा ही रहा हूँ तो आप ये भी करते हैं तो भी आपका फ़ायदा होगा। Letter writing was done more carefully in the past, present में तो लेटर राइटिंग करीब करीब विलुप्त ही हो गया। एटीन, एटीन का सही आंसर आपका C. Wordsworth was, Wordsworth saw host of daffodils beside the, तो वर्ड्स, विलियम वर्ड्सवर्थ जिन्होंने डेफोडिल्स लिखा था उन्होंने कहाँ देखा था आपका डेफोडिल, तो 19 का आपका सही आंसर होगा नियर द लेक, यानी कि nine, lake B. Who wrote the poem everyone sang, तो एवरीवन सैंग किसने लिखा था आप हमें कमेंट करके बताएं दोस्तों। David Copperfield is a novel about dash psychology, तो डेविड कॉपरफील्ड ये नॉवल है आपका चाइल्ड साइकोलॉजी पे। डेविड कॉपरफील्ड बच्चा था वो और उसकी पिता का जन्म के साथ ही उसका डेथ हो गया, तो उसी में उसकी, आप आगे आपको स्टोरी पता है, ठीक है। तो उसी में चाइल्ड साइकोलॉजी पे उसका कैसा बिहेवियर हो गया, ये हो गया, उसके साथ कैसा ट्रीट किया गया, किस प्रकार से वो मुश्किलों से बाहर आया। Who was David's early nurse, तो डेविड की अर्ली नर्स कौन थी? तो 22 का आपका सही आंसर है, 22 का आपका सही आंसर होगा आ, क्लेरा और पेगोटी। क्लेरा और क्लेरा भी उसका नाम था और पेगोटी भी उसका नाम था, ठीक है। ये दोनों अलग, क्लेरा और पेगोटी एक ही कैरेक्टर है, उसका दो अलग अलग नाम है, आपसे ऐसे भी पूछ सकता है, ठीक है।
उड़िया हिप आपका विलेन था, ये आप याद रखें, उड़िया हिप विलेन था। मिकोबर क्या था ये आप हमें कमेंट करके बताएं, ठीक है। एजनेस विकीफील्ड से उसका सेकंड शादी हुआ जब उसकी पहली वाइफ मर गई। मिकोबर कौन था वो हमें बताएं, ठीक है। Who wrote the piece Robin, तो रॉबिन किसने लिखा था? 23 का आपका सही आंसर होगा जिम कॉबर्ट, बी। ला चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। The fond memories of the place, the fond memories of the the poet wants to go back to Innisfree because of, तो लेक ऑफ इंस्फ्री से इसका है, तो 24 का आपका सही आंसर होगा the fond memories of the place, यानी कि A. The poet wants to go back to Innisfree to the fond memories of the place. The poem If is address to, तो इफ़ पोएम किसे एड्रेस किया, किसे डेडिकेट किया गया, तो 25 का आपका सही आंसर होगा द पोएट्स सन, यानी कि डी। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। आशा करता हूँ कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाए और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी और आप सभी अच्छे नंबर से पास करें दोस्तों। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और शेयर ज़रूर करें। और हाँ, लास्ट में मैं आपको इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूँ कि आप वो सब्जेक्टिव की सीरीज़ ज़रूर देख लें दोस्तों, उसमें मैंने आपको 4-5 क्वेश्चन कराए हैं, उससे आपका मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको सब्जेक्टिव में मिनिमम 20 से पंद्रह नंबर ज़रूर फिक्स हो जाएगा और आपको 40 प्लस आने में बहुत हेल्प मिलेगा दोस्तों। आप 45, 46 आराम से ला सकते हैं दोस्तों यदि आप उतना करके जाते हैं, ठीक है। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो के अंत तक बनाने के लिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है।